नेक्स्ट हम बात करेंगे learning as a social activity के बारे में, यानी कि लर्निंग का Social Context क्या है। इस टॉपिक में हमने ऑलरेडी बहुत सारा बात कर लिया है इन आर प्रीवियस वीडियोस, क्योंकि हमने कई बार डिस्कस किया हुआ है कि लर्निंग एक Social Activity है। जैसे कि हम जब वाइगॉट्स्की के कॉग्निटिव डेवलपमेंट थियरी को पढ़ रहे थे तो तब भी हमने डिस्कस किया था कि किस तरह से सोशल फैक्टर्स, कल्चरल फैक्टर्स और लिंग्विस्टिक फैक्टर्स इंपॉर्टेंट होते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट में। तो हम एक दूसरे से सीखते हैं और एक दूसरे के साथ भी सीखते हैं। जब हम दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं तो उसके थ्रू भी हम कुछ सीखते हैं और हम एक दूसरे के एक्सपीरियंस और अंडरस्टैंडिंग के ऊपर बिल्ड कर सकते हैं। यानी कि अगर मैं आपको कुछ सिखाता हूँ तो आप मेरा नॉलेज और इन्फॉर्मेशन को लेके उसको इम्प्रूव करके आप एक और वर्जन बना सकते हो, और आपसे कोई और सीखेगा तो वो आपके नॉलेज और इन्फॉर्मेशन को लेके उसको फर्दर इम्प्रूव करेगा। तो इस तरह से हम एक दूसरे के नॉलेज और एक्सपीरियंसेस और अंडरस्टैंडिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं, उसके ऊपर बिल्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट, हम बिहेवियर्स और स्किल्स सीखते हैं बाय ऑब्जर्विंग others. इसके बारे में हमने डिस्कस किया था इन ऑब्जर्वेशनल लर्निंग। फिर हम कुछ कम्युनिटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं जिसके थ्रू हमारे आइडेंटिफाई, identity जो है वो इन्फ्लुएंस हो जाता है। जैसे कि मेरे identity को मेरा फैमिली, मेरा जो फ्रेंड सर्कल है, मेरा कॉलेज, मेरा रिलीजन, ये सारे सोशल फैक्टर्स मेरे identity को इन्फ्लुएंस करते हैं। तो अगर learning is a social activity तो हमें इसे एंकरेज करना चाहिए। तो किस तरह से हम Social Learning को एंकरेज कर सकते हैं? तो पहले तो हमें अपने स्कूल क्लास में जो ग्रुप है, जो बच्चों का ग्रुप है, उन्हें हेल्प करना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए टू क्रिएट मीनिंगफुल रिलेशनशिप्स। यानी कि बच्चों को सोशल स्किल्स सिखाना है। और आप देख सकते हैं स्कूल्स में कुछ ऐसे हाउसेस भी बनाते हैं जैसे कि red house, green house, yellow house, blue house. ये भी एक तरह से एक अपॉर्चुनिटी होता है बच्चों को एक दूसरे के साथ मिलने का, एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करने का, ताकि वो Social Learning में पार्टिसिपेट कर सके। फिर हमें ज़्यादा से ज़्यादा कोलैबोरेटिव लर्नर, लर्निंग को इनकरेज करना है इन द क्लासरूम, राइट। ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप असाइनमेंट्स, प्रोजेक्ट्स हमें देना चाहिए बच्चों को। फिर we should explore and include the wisdom of the group. यानी कि जब हम ग्रुप डिस्कशन करते हैं या फिर ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं तो हम देख सकते हैं किस तरह से उस ग्रुप का विजडम उस प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर रहा है। जैसे कि एक बच्चा एक आइडिया देता है कि किस तरह से एक प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है, तो दूसरा बच्चा उस आइडिया को लेके उसे एक और लेवल तक उसे इम्प्रूव करता है, तीसरा बच्चा उस आइडिया को एक अलग नज़रिए से देखता है। तो इस तरह से वो ग्रुप का जो विजडम है वो कलेक्टिवली उस क्वेश्चन को आंसर कर रहा है या फिर उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है। फिर हमें क्लासरूम में और क्लासरूम के बाहर भी बच्चों को स्पेस देना चाहिए, अपॉर्चुनिटी देना चाहिए, ताकि वो एक दूसरे से इंटरेक्ट कर सके और एक दूसरे से सीख सके। तो ये है learning as a social activity and the Social Context of learning.